नमस्कार दोस्तों, ये video editorial compilation for mains का पार्ट है। आप प्लेलिस्ट में जाके एडिटोरियल की वीडियोस पेपर वाइज और टॉपिक वाइज देख सकते हो। और अगर आप दिसंबर 2019 के बाद की वीडियोस को देखना चाहते हो तो वीडियो के नीचे मौजूद ज्वाइन बटन की सहायता से आप मेंबरशिप को ज्वाइन कर सकते हो। चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। आप जीएस पेपर टू के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। आर्टिकल में देखो राइटर के द्वारा ये सपोर्ट किया जाता है अर्बन लोकल बॉडीज के जो इलेक्शन हैं वो नॉन पार्टी लाइंस पर होने चाहिए। नॉन पार्टी लाइंस पर मतलब पॉलिटिकल पार्टीज अपने कैंडिडेट्स डिक्लेयर ना करें अर्बन लोकल बॉडीज के इलेक्शंस में पार्टिसिपेट करने के लिए। अगर ऐसा होता है तो लोकल लेवल पर अच्छे एजुकेटेड लीडर्स निकल कर आएंगे जिनका पॉलिटिकल पार्टीज से कुछ लेना देना नहीं होगा, जो आगे जाके हमारे देश को अच्छी लीडरशिप प्रोवाइड करेंगे। अभी देखो आमतौर पर डायरेक्ट इलेक्शंस मेयर के इसलिए नहीं होते हैं क्योंकि खास करके रूलिंग पार्टी डरती है। रूलिंग पार्टी को लगता है कि डायरेक्ट इलेक्शन अगर मेयर के होंगे तो लोकल लेवल पे एक अच्छी लीडरशिप निकल के आएगी जो बाद में हमें चैलेंज करेगी, पार्टी में हमारी जो पोजीशन है वो खतरे में आ जाएगी। बट देखो ये सोच सही नहीं है। अगर नॉन पार्टी लाइंस पर और डायरेक्ट मेयर के इलेक्शन होते हैं तो एक सिंगल पर्सन होगा सिटी में जिसकी अकाउंटेबिलिटी फिक्स की जा सकती है डेवलपमेंट वर्क्स के लिए, जिसकी अकाउंटेबिलिटी फिक्स की जा सकती है करप्शन को रोकने के लिए, और वो पर्सन अच्छे से काम भी करेगा जब उसकी अकाउंटेबिलिटी फिक्स होगी। अब देखो पार्टी लाइंस पर इलेक्शन होता है और मेयर का डायरेक्टली इलेक्शन नहीं होता है, चुने चुने हुए जो काउंसलर होते हैं वो मेयर को चुनते हैं। तो पांच साल अर्बन लोकल बॉडीज में पॉलिटिक्स में बीत जाते हैं कि इस पर्सन को मेयर पद से हटा दिया जाए, दूसरे को लाया जाए। करप्शन काफी होता है, सभी अपना जो जीते हैं वो अपना अपना फायदा उठाने की सोचते हैं कार्यकाल का। सामंजस्य भी स्थापित नहीं हो पाता काफी बार काउंसलर्स के बीच और मेयर के बीच। कोई सिंगल पर्सन नहीं होता अर्बन लोकल बॉडीज में जिसकी अकाउंटेबिलिटी को फिक्स किया जा सके। तो इस वजह से अर्बन लोकल बॉडीज में अच्छे से चीजों का इंप्लीमेंटेशन नहीं हो पाता और जो डेवलपमेंट वर्क आना चाहिए, होना चाहिए सिटीज में, वो नहीं हो पाता। देखो अब अर्बनाइजेशन काफी तेजी से हमारे देश में हो रहा है और सिटीज की सिस्टमेटिक डेवलपमेंट होना जरूरी है। एग्जाम्पल दिया जाता है दिल्ली का। दिल्ली में अरविंद केजरीवाल के नाम पर वोट मांगे थे आम आदमी पार्टी ने, और काफी बार देखो दिल्ली में चीफ मिनिस्टर की पोस्ट को एक पावरफुल मेयर की पोस्ट से भी कंपेयर किया जाता है। तो जिस प्रकार से दिल्ली में चीफ मिनिस्टर की पोस्ट ने अच्छा काम किया है, उनके नाम पे वोट मांगे गए थे और वो इलेक्शन जीते, उसी प्रकार से अगर डायरेक्ट इलेक्शन मेयर्स का होता है हमारे देश की वेरियस सिटीज में तो वो भी अच्छा काम करेंगे और सिटीज़ को इससे काफ़ी फ़ायदा होगा। वैसे भी देखो, हमारे देश में काफ़ी सारी बॉडीज़ होती हैं, खास करके सिटीज़ में पर्टिकुलर काम करने के लिए, उन बॉडीज़ के बीच कन्वर्जेंस नहीं हो पाता। लेकिन एक सिंगल पर्सन होगा, डायरेक्टली इलेक्टेड मेयर होगा, तो वो कन्वर्जेंस इस्टेब्लिश कर सकता है अलग-अलग बॉडीज के बीच में। और एमएलएज जिस पर ठीकरा फूट जाता है कि उन्होंने काम नहीं करवाया, उनकी ऊपर जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो भी कम होगी। तो ये हमने पूरा आर्टिकल डिस्कस किया कि डायरेक्ट इलेक्शन मेयर का होना चाहिए और वो भी नॉन पार्टी लाइंस पर होना चाहिए। इस डिस्कशन में फिलहाल इतना ही है। Thank you, thank you very much for discussion.